नमस्कार दोस्तों, जग्गू टेक में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। और आज हम आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करेंगे कि आप कैसे स्वस्थ रहें, खुश रहें। तो आज का हमारा टॉपिक है जीरा, जो हर रसोई घर में इजीली मिल जाता है, मगर उसके महत्वपूर्ण चीज़ों को हम नहीं जानते हैं। और अगर जो हम बताने जा रहे हैं आप अगर वैसा करते हैं तो आपका वेट लॉस होगा और आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक जग्गू टेक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। स्क्रीन के सामने आपको रेड की बटन दिख रही होगी, जिस पे आप क्लिक कर देंगे, एक गोले में रेड कलर की बटन दिख रही होगी। आप अगर मोबाइल यूज़र हैं, मोबाइल पे वीडियो को देख रहे होंगे तो इसको क्लिक करते ही आपको एक बेल का आइकन आ जाएगा। आप बेल, बेल के आइकन पे भी क्लिक कर दीजिए कि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको एज ए नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल सके। दोस्तों, तो आज हम डिस्कस करेंगे जीरा के बारे में। दोस्तों, जीरे का यूज अगर आप पर डे लगभग एक चम्मच करते हैं तो आप स्वस्थ रहेंगे। स्वस्थ के साथ-साथ आप अगर ज़्यादा मोटे हैं, हेल्दी हैं, अगर आपका चर्बी भी बर्न होगी तो जीरा बहुत ही आपके लिए हेल्थ के लिए इम्पोर्टेंट है। हम चलिए फट फटाफट आपको बताते हैं जीरे का कैसे यूज करेंगे। आपको करना क्या है, आप जीरे को एक चम्मच डेली खा सकते हैं, जो आपके वेट लॉस में लाभदायक होता है। और ये आपको इजली किसी भी रसोई घर में मिल जाता है। आप क्या करिए, रात में सोते समय जीरे को एक चम्मच ले लीजिए, पानी में एक गिलास पानी में उसको डाल दीजिए। डालने के बाद आप जब मॉर्निंग में उठेंगे तो उसी पानी को बॉयल कर लेंगे, उबाल लेंगे और चाय की तरह धीरे-धीरे आप पीते रहिए।
एक ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब भी आप इस टेक्निक को अपनाएं तो इसके बाद जैसे आप जीरे का पानी बॉयल करके मॉर्निंग में पीते हैं तो लगभग उसके बाद एक या डेढ़ घंटे आप कुछ भी ना खाएं। इसके पहले भी मैंने एक जीरे पे वीडियो बनाया था जिस पे लोगों का कमेंट आया था कि हमें ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल रहा है। ये एक आयुर्वेदिक चीज़ें हैं, आयुर्वेदिक चीज़ें हमेशा परहेज़ मांगती हैं। परहेज़ आप नहीं करेंगे तो इसका इफ़ेक्ट जो है आपको पॉजिटिव नहीं मिलेगा। दोस्तों, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप जो रात में जीरा भिगोएंगे, पानी को बॉयल किए करेंगे मॉर्निंग में और उस पानी को पिएंगे, पीने के एक डेढ़ घंटे बाद आपको कुछ नहीं खाना है। जो जीरा बचा हुआ है आपका मन करता है तो आप उसको कूच कूच के खा लीजिए। सेकंड, मैं जीरा का बेनिफिट बताने जा रहा हूँ। आप हींग ले लीजिए, भुनी हुई हींग, काला नमक और जीरा। जीरे का चूर्ण बना करके लगभग दो से तीन ग्राम दही में डालकर डेली आप दो से तीन बार अगर खाते हैं तो आपका जो मोटापा है वो कंट्रोल में रहेगा, कोलेस्ट्रॉल जो है आपका कम रहेगा और आपके ब्लड का जो सर्कुलेशन रहता है, बहाव, वो भी तेज हो जाता है और आपका ब्लड भी साफ होता है। थर्ड है, रात में आप क्या करिए, जीरे को भिगो दीजिए। भिगोने के बाद जैसा मैंने पहले बताया था, आप उसको भिगोने के बाद मॉर्निंग में उठिए, उसको बॉयल करिए और बॉयल करने के बाद आप उसको उसमें आधा टुकड़ा नींबू को निचोड़ दीजिए। ये लगभग दोस्तों आप अगर पंद्रह दिन करते हैं तो मैं गारंटी देता हूँ कि आपका वेट लॉस होना ही होना है।
और आप जीरे को अदरक और नींबू सलाद के रूप में कर सकते हैं। जीरे को और नींबू को और अदरक को और गाजर को आप मिक्स करके खा सकते हैं। ये भी आप अगर 15-20 दिन करेंगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा। तो ये थी जीरे की छुपी हुई कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें जो हम आज तक नहीं जानते थे। दोस्तों, अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको सही लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thanks for watching.